क्या आप लोग 500 या 500 से ज़्यादा डॉलर मंथली Fiverr से कमाना चाहते हैं? जी हाँ, मैं अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग 500 या 500 से ज़्यादा डॉलर Fiverr से कैसे कमा सकते हैं विद लाइव प्रूफ। तो यहाँ पे मैं आपको जो है वो अपनी प्रोफाइल ओपन करके दिखाता चलूँ तो यहाँ पे मैंने दिसंबर में जो अर्निंग की है वो 483 डॉलर और ये यहाँ पे आप लोग मेरे जो है वो एक्टिव ऑर्डर्स भी जो है वो देख सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा कि किस तरह से जो है वो आप लोग जो है वो Fiverr के थ्रू जो है वो अर्निंग कर सकते हैं, किस तरह से आप लोग जो है वो अपनी नीच चूज़ करें और किस तरह से आप स्ट्रेटजी बना के जो है वो Fiverr से जो है वो अर्निंग स्टार्ट करें। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है वो आपने जो है वो कोई ना कोई जो है वो स्किल या कोई नीच जो है वो तलाश करनी है। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत से लोग जो है वो ये सर्च करते हैं कि हमने जो है वो एसईओ की सर्विस प्रोवाइड करनी है। तो यहाँ पे मैं बताऊँ तो आपको एसईओ कंटेंट राइटर, अच्छा इस फील्ड के अंदर देखते हैं तो आपको जो है वो 38K का कंपटीशन मिलता है एसईओ कंटेंट राइटर के अंदर। अच्छा, फिर कुछ लोग जो है वो करते ये हैं कि वो एसईओ वेब कंटेंट के लिए लिखते हैं जी, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कंपटीशन है वो 41K का है। अब इतनी बड़ी कंपटीशन के अंदर आपकी गिग्स कैसे rank करें, यही हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि हमने जो है वो अपनी नीच ही नहीं तलाश की होती है। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि नीच आपने कैसे तलाश करनी है। आप यहाँ पे लिखें एसईओ पिंटरेस्ट एसईओ और आप इसके अंदर जो है वो कंपटीशन देखें तो 207 का है और इस पे जो है वो आप प्रोजेक्ट्स भी देखेंगे तो लोगों के पास जो है 1 के प्रोजेक्ट्स हैं इन साहब के पास। ये लेवल 2 सेलर्स हैं, ये लेवल 2 सेलर्स हैं, ये लेवल 1 सेलर्स हैं, ये लेवल 2 सेलर्स हैं। तो आप लोग जो है जो भी आपने नीच तलाश करनी है वो आप लोग ऐसे तलाश करें, ऐसे नहीं कि हमने जो है वो एसईओ की ही तरफ जाना है। भाई एसईओ आपने किस चीज़ की करनी है? आपने देखा कि यहाँ पे एसईओ कंटेंट राइटर के अंदर 38K का कंपटीशन है, लेकिन दूसरी तरफ पिंटरेस्ट की एसईओ के अंदर जो है वो 207 का कंपटीशन है। कितना लो कंपटीशन है। इस तरह से आप लोग जो है वो लो कंपटीशन की जो है वो फील्ड में जाएं। अब मैं आपको बताता चलूं, यहाँ पे लोग जो है वो जाते हैं ऑडियो एडिटिंग के अंदर। आप यहाँ पे देख सकते हैं जी 1.8K का कंपटीशन है ऑडियो एडिटिंग के अंदर, लेकिन मैं यहाँ पे लिखता हूँ audio editing for ACX। ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जो है वो ऑडियो अपलोड होती है, ऑडियो बुक अपलोड होती है ACX। तो आप देख सकते हैं कंपटीशन जो है वो कितना लो हो गया है 462 का। तो इस तरह से आपने जो है वो नीच चूज करनी है जो कि टूवर्ड स्पेसिफिक हो। जब आपकी नीच स्पेसिफिक होगी तो लोग आपके पास जो है वो आएंगे और फिर आपको ऑर्डर मिलने के ज़्यादा चांसेस होंगे। अक्सर लोग क्या करते हैं, अक्सर लोग जो है वो logo design के अंदर चले जाते हैं।
logo design. अब logo design के अंदर आप देखेंगे तो एक लाख उनतीस हज़ार का कंपटीशन नज़र आ रहा है, लेकिन फिर लोग जो है वो logo design के अंदर जो है वो बिजनेस logo design की तरफ चले जाते हैं। आप देख लें बिजनेस logo design में इससे ज़्यादा कंपटीशन है। फिर अक्सर लोग जो है वो इसको थोड़ा सा स्पेसिफिक के लिए जाएं तो रियल स्टेट, तो जी logo design के अंदर रियल स्टेट में आते हैं तो यहाँ पे आपको जो है वो ट्वेल्व के का कंपटीशन नज़र आ रहा है। लेकिन यहीं पे हम लोग जो है वो logo design एनजीओ लिख देते हैं तो आप देख सकते हैं कंपटीशन कितना कम है। नो डाउट जब कंपटीशन कम होता है तो लोग भी बहुत कम होते हैं, लेकिन आप जो है वो ऐसे नीच तलाश कर सकते हैं कि आप कोई ऐसा logo design दें जो कि टारगेट हो, स्पेसिफिक हो किसी चीज़ के लिए। इसी तरह से अक्सर लोग जो है वो डिज़ाइनिंग के अंदर आते हैं तो डिज़ाइन के अंदर आते हैं और उनकी जो गिग्स है उसके अंदर जो टारगेट वर्ड होता है वो Graphic design होता है। लेकिन यहाँ पे आप देखें कि आपको जो है वो ट्वेल्व के का कंपटीशन नज़र आ रहा है Graphic design के कीवर्ड्स के ऊपर। लेकिन यहाँ पे आप लोग जो है वो आप चले जाएं जी आइकन डिज़ाइन के अंदर, तो यहाँ पे मैं चला गया हूँ आइकन डिज़ाइन के अंदर और आप देखें यहाँ पे कंपटीशन जो है वो उसके मुकाबले में कम है। तो इस तरह से आप लोग जो है वो कोई स्पेसिफिक नीच लें जहाँ पे आप लोग जो है वो काम करें ताकि आपको जो है वो प्रोजेक्ट मिल सके। यहाँ पे अक्सर लोग जो है वो चले जाते हैं जी फेसबुक ऐड के ऊपर। facebook ads की आप थोड़ी सी बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा जो है ट्रेंड चल रहा है डिजिटल मार्केटिंग। आप यहाँ पे देख सकते हैं facebook ads के अंदर जो है वो फोर्टीन के का कंपटीशन है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि एड्स के अंदर, बुक एड्स के अंदर हम लोग देखें तो कितना कंपटीशन है, तो आप देख सकते हैं 120 का कंपटीशन टोटल सेलर्स है। इस तरह से आप लोग जो है वो मल्टीपल कीवर्ड्स तलाश कर सकते हैं। मैं यही नहीं कह रहा कि आप लोग बुक एड्स के ऊपर गिग्स बना लें या फिर जो है वो आप पिंटरेस्ट की एसईओ के ऊपर gig बना लें या फिर जो है वो आप एनजीओ लोगो के ऊपर जो है गिग्स बना लें या फिर आप आइकन डिज़ाइन के ऊपर गिग्स बना लें। बेटर ये है कि आप लोग जो है वो अपनी जो, जो भी आपकी फील्ड है उसको स्पेशली स्टडी करें और उसमें जो है वो स्पेशली देखें कि आप दूसरे लोगों से कैसे डिफरेंट हो सकते हैं और ऐसी जगह पे जाएं जहां पे कंपटीशन कम से कम हो। इस तरह से अक्सर लोग जो है वो सबसे ज़्यादा हम लोग देखते हैं तो वर्चुअल असिस्टेंट की काफ़ी ज़्यादा गिग्स नज़र आती हैं हमें, वर्चुअल असिस्टेंट की। तो आप देखें ट्वेंटी के का कंपटीशन है, लेकिन virtual assistant, virtual assistant for Shopify में देखूं तो आपको यहाँ पे आपको जो है वो वही फोर के गिग्स नज़र आ रही हैं। तो आप इसको इससे भी कम करें। तो आप जो जितनी भी आप जो भी फील्ड चूज़ कर रहे हैं उसमें आप देखें कि मैं दूसरे लोगों से कैसे यूनिक करूं और कैसे जो है वो हम लोग जो है वो कम से कम कंपटीशन में जाएं ताकि हमारी गिग्स रैंक हो। जब गिग्स रैंक होगी तो आपको ज़्यादा चांस है कि आप लोग प्रोजेक्ट विन कर लें।
सेकंड बात ये कि अक्सर लोग जो है वो Fiverr के ऊपर आते हैं, अकाउंट्स बना लेते हैं और एक आध गिग्स बना ली और उसके बाद जो है वो उसको छोड़ देते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि आप लोग जो है वो सात गिग्स लगा सकते हैं। तो आप ये कोशिश करें कि आप लोग जो है वो सात की सात गिग्स लगाएं। तो यहाँ पे आप किसी को भी देखेंगे, जितने भी बड़े सेलर्स होते हैं, मोस्टली सेलर्स की जो है वो सात की सात ही गिग्स लगी होती हैं। मैं इन साहब के पास चला जाता हूँ, तो आप ये देख सकते हैं इनकी जो है वो छः गिग्स लगी हुई हैं। तो जितनी ज़्यादा आपकी गिग्स, गिग्स लगी होंगी उतना ज़्यादा चांस होगा कि आप जो है वो प्रोजेक्ट जो है वो विन कर लें। अब इन साहब को देखेंगे तो आपको इनकी जो हर गिग्स है वो दूसरी गिग से लिटिल बिट डिफ्रेंशिएट कर रही होगी या फिर जो है वो कुछ ना कुछ जो है वो डिफरेंट होगा। तो इस तरह से आप लोग जब जितनी ज़्यादा गिग्स बनाएंगे उससे होगा ये कि हर गिग के अंदर लिटिल बिट जो है वो टाइटल डिफरेंट करें ताकि वो डिफरेंट टैग के ऊपर जो है वो रैंक करे। इसके साथ साथ जो है वो अक्सर लोग गिग्स बना लेते हैं और उसके बाद वो बाय रिक्वेस्ट को नहीं यूज़ करते। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि आप जो है वो मैं डैशबोर्ड में जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मोर के थ्रू आप लोग जो है वो यहाँ पे जो है वो आपको जो बाय रिक्वेस्ट हो रही होती हैं वो आप लोग ज़रूर जो है वो लगाया करें। तो बाय रिक्वेस्ट लगाने के लिए यहाँ पे जो है ना ये साहब जो है वो बाय रिक्वेस्ट बहुत लगाना सिंपल होता है। सिंपल जो है वो आपने एक्टिव में जाना है और यहाँ पे आपने सेंड प्रपोजल में देखना है और आपने जो भी अपनी गिग्स है उसको चूज़ कर लेना है। यहाँ पे आपने वो अपना जो प्रोजेक्ट प्रपोजल है वो लिखना है, यहाँ पे आपने प्राइस डालनी है, यहाँ पे डेज और उसके बाद इसके साथ साथ जो है वो नंबर ऑफ रिवीजन और एंड पे जो है वो आपने सेंड कर देना है। तो इस तरह से आपने क्या करना है, सबसे पहले जो है वो आपने अपनी जो है वो नीच चूज़ करनी है। जैसे कि मैंने आपको जो है वो मल्टीपल फील्ड के लिए बताया, जैसे मैंने आपको आपको जो है वो SEO से रिलेटेड बताया, ऑडियो एडिटिंग से रिलेटेड बताया, फेसबुक एड से रिलेटेड मैंने आपको बताया कि आप बुक एड्स कर सकते हैं। इस तरह से आप लोग मल्टीपल चीज़ें जो है वो ट्राई कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है वो आप सात की मस्त के मस्त बनाएं, फिर आप बाय रिक्वेस्ट के ऊपर जो है वो फोकस करें और द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि आप लोग जो है वो ऑनलाइन रहें, ताकि जब आप लोग ऑनलाइन रहेंगे तो क्लाइंट आपके पास आएगा। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल नॉलेज टेक उर्दू को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching my video.